हेलो फ्रेंट्स वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल सोच परहार में मैं हूँ एड़ोकिट सनी शर्मा दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी जानकारी लेके आया हूँ जो कि आप सब के ही बहुत काम आएगी और आप सभी के इस जानकारी पर बहुत सारे questions कमेंट में मिल रहे थे तो दोस्तों आज की जो जानकारी है यह आप सब के मामलों में बहुत यूजफुल होगी चाहे आपका criminal मामला चल रहा है चाहे आपका matrimonial मामला चल रहा है दोस्तों हम बात कर रहे हैं call recordings की अब दोस्तों call recordings से सम्भंदी तरह-तरह की confusion जिन सबके मन में होती है दोस्तों आज की इस वीडियो में कानूनन मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो आपकी call recordings होती है वो legal होती है या legal नहीं होती है और अगर legal होती है तो कौन से कानूनों के अंतरगत होती है और illegal होती है तो कौन से कानूनों के अंतरगत होती है इसके स valid नहीं है, यानि call recording कैसे आप कर सकते हैं, कैसे आप नहीं कर सकते हैं अब generally क्या होता है कि कुछ लोग कहते हैं कि call recording आप कर सकते हो call recording करना valid है, लेकिन कई बार आपको सुनने में मिलता है और आप लोगों के पर्शन भी आते हैं कि sir ये right to privacy का उलंगन तो नहीं है वहाँ पर हमें कोई problem तो नहीं आ सकती है, तो आपके सारे ही questions का समधान आज के इस वीडियो में आपको कानून के साथ मिलने वाला है वीडियो को skip बिल्कुल मत कीजेगा, जिके भी जो भी case quote में चल रहे है उन सब के लिए ये वीडियो बहुत important है और दोस्तो आगे बढ़ने से पहले बस आपसे ये request है कि आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके notification bell पर जरू क्लिक कर ले और वीडियो के नीचे description में आपको हमारे Instagram और Twitter account का link मिल जाएगा वहाँ जाकर हमको जरू फालो कर ले तो चलिए दोस्तो पूरे कानून को समझते हैं अब दोस्तो सबसे पहले हम बात करते हैं कानून की The Indian Telegraph Act 1885 ये act काफी पुराना है लेकिन आपके इस सवाल पर ये बिल्कु सीधा जवाब देता है और इसके section 25 में call recording के बारे में बिल्कु किलियर है यानि कि इसका section 25 ये कहता है कि यदि आप अपनी call को record करते हैं तो वो किसी भी प्रकार का अपराद नहीं है कहने का मतलब आप किसी से बात कर रहे हैं और आपने recording on कर दी तो आप कर सकते हैं यानि कि दो लोगों के बीच में होने वाली communication को ये आप खुछ से record कर रहे हैं तो वो अपराद नहीं है लेकिन third party के दौरा ये ये call record की जाती है तो ये अपराद माना जाएगा जैसे कि दो लोग अगर बातचित कर रहे हैं और कोई third person उनकी conversation को record कर रहे है तो फिर ये अपराद है और इसमें सजा का प्रावधान है अब दोस्तों दूसरे act के हम बात कर लेते हैं दूसरे act है information technology act इस act के अंतरगत ऐसा कुछ भी स्पस्ट call recording के बारे में नहीं का गया है तो अब ये दि हम criminal law के recording देखें तो ये बात आती है निकल के conclusion ये आता है कि आप अपनी call record कर सकते हैं लेकिन कोई third party कि निए दो लोगों की conversation record करती है तो वो आप रात की शेंडी में आएगा अब दोस्तों इसमें मानने सुप्रीम कोट का एक landmark judgment आया था पुट्टस्वामी versus Union of India और इस case को right to privacy case भी कहा जाता है दोस्तों सुप्रीम कोट की nine judges की संबैधानिक पीठ ने इस पर फैसरा लिया था और ये declare किया था कि individual privacy is a guaranteed fundamental right यानि कुल मिला के सुप्रीम कोट ने इसमें right to privacy को आपका fundamental right माना है अब दोस्तों right to privacy मतलब क्या मेरी calls, मेरे द्वारा किये गए messages मेरी कोई भी personal information मेरे नीजी private informations है ये मेरी privacy है और कोई भी इसको breach नहीं कर सकता है अब दोस्तों हमारे पास दो point of view हो गए अगर हम law के according देखें तो वहाँ पर दो लोगों के बीच में की जा रही conversation कोई आप खुद से record करते हैं तो वह अपराद नहीं है लेकिन अगर सुप्रीम कोट के judgment के according देखें जो की एक बहुत बड़ा और landmark judgment है इसमें सुप्रीम कोट ने सीधा सीधा काया है कि right to privacy आपका malli का दिकार है और कोई भी इसको भंग नहीं कर सकता है तो दोस्ते सा conclusion निकल के आता है कि अगर आप खुद की call record कर रहे हैं तो ये कोई भी अपराद नहीं है लेकिन ये right to privacy का उलंगन है यदि सामने वाली party चाहे तो आपको right to privacy को breach करने के लिए court में ले जा सकती है जिसके लिए आपको civil compensation देना पड़ सकता है लेकिन criminal law के according ये कोई अपराद नहीं है जब तक कि कोई third person इसे ना कर रहा हो तो मैं समझता हूँ कि जितना मैं आपको बताया उससे अब आपको बिल्कुल किलियर है कि आप call recording कब कर सकते हैं कब नहीं कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं कैसे नहीं कर सकते हैं अब दोस्तों देखो यहाँ पर legal call recording तब होगी जब आप किसी से बात कर रहे हैं आप उसको record कर रहे हैं कि वाइब किसी और से बात कर रहे हैं और आप उसको record कर रहे हैं तो फिर ये invalid recording क्यालाईगी यानि illegal recording क्यालाईगी क्यालाईगी क्योंकि यहाँ पर आप third party हो गए दो लोगों के बीच में होने वाली conversation को आपने record किया बाकी दोस्तों समय समय पर तरह तरह के judgment आते रहते हैं जहां पर कुछ चीजों को valid और कुछ चीजों की invalid बता दिया जाता है काफी study के बाद मामले को परकने के बाद मामले को जांचने के बाद तो उनसे भी हमें पता चलता है कि चीजें कैसे आगे बढ़ेंगी फिलाल जो law है वो मैंने आपके सामने रख दिया और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब समझ गए होंगे कि कब आप recording कर सकते हैं कब नहीं कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, कैसे नहीं कर सकते हैं, एक और वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा, जिसमें मैं आपको किलियर करूँगा, WhatsApp chat के बारे में, WhatsApp message के बारे में कि वो कब valid होती है, कब valid नहीं होती है और किस प्रकार से आप उनको court में पेश कर सकते हैं, as evidence जिससे कि आपको नयाय मिल सके बाकी दोस्तों, वीडियो का description आप चेक कर सकते हैं वहाँ पर आपको इस Supreme Court के judgment का, landmark judgment का लिंक भी मिल जाएगा, आप जाकर के पूरा judgment पढ़ सकते हैं, बहुत बड़ा judgment है आपके बहुत काम आएगा, नेक्ट वीडियो में नहीं लीगल जानकारी के साथ मैं आप से फिर मिलता हूँ तब तक के लिए गुडबाई, and thank you for watching टेक कियर